Hi students, welcome to Vishakha classes. मैं विशाखा मिस और आज का जो टॉपिक है हमारा वो है TYBCOM का Financial Accounting Auditing का जो पेपर वन Financial Accounting के सैंपल क्वेश्चंस जो हमें Mumbai University की तरफ से, IDOL की तरफ से जो आपको मिले, उन सभी के आज मैं आपको बताने वाली हूँ आंसर्स। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक ज़रूर कर देना। और ये वीडियो जो बनाई हूँ बहुत स्पेशली बनाई हूँ। और अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना नहीं और बेल आइकन क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूलना। स्टार्ट करते हैं हमारे आज के क्वेश्चंस के सभी आंसर्स। फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, final accounting of the cooperative society should be made within the sixty days. तो इसका आंसर है C, of closing of accounting year. Dash is the exchange rate should for converting the sales. इसका आंसर है monetary rate. If the COVID Limited and the Corona Limited are taken over by the new company PPE Limited, it is called as dash. तो इसका आंसर है A. Third one, sorry fourth one, the payment for contingent liability should be debited to the to the bank account. Bonuses received increase. Fifth का आंसर है none of the above. Interim dividend of the company can be declared by the board of director. IFRS stand for International Financial Reporting Standard. मतलब आपका आंसर है ए। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो। अगर आपको और भी MCQs चाहिए तो उसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में TELEGRAM CHANNEL की दी हुई है, आप वहाँ पर जाके चेक कीजिए, आपको वहाँ पे सभी MCQs वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। और MCQs के PDF के नीचे ही पास, पासवर्ड की जो लिंक है वो प्रोवाइड है, आप वो लिंक पे क्लिक कीजिए, आप पहुँच जाएंगे यूट्यूब चैनल पे। और जहाँ पे आपको वो वीडियो देखना है उसमें कहाँ पे हमने एक पासवर्ड डाला हुआ है, वो पासवर्ड आपको देखना है और उस PDF में आगे डाल के आप देख सकते हो और आपको मिल जाएगा आपको पूरा PDF। नेक्स्ट आता है question number eight, the expense related to the company should be allotted to the pre incorporated period. The bank buyback to the equity shares is permissions to the limited of 25% in the year. मतलब आंसर है B. Excess of purchase considered over the net tangible assets is the capital revenue. कभी आंसर ऐसा भी आ सकता है, Net tangible assets minus capital revenue या असेट्स माइनस कैपिटल रिवेन्यूज, तो इसका आंसर होगा परचेज। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो यहाँ पे मैंने आपको सभी क्वेश्चंस के आंसर्स बता दिया है। आई होप आपने सभी ने आंसर्स मार्क कर लिए हैं। फटाफट मार्क कर लो, अगर अभी तक नहीं किया तो वापस मेरा वीडियो देख सकते हो और आंसर्स को आप मार्क कर सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। नए वीडियो के साथ मैं नए कुछ अपडेट के साथ, कुछ नए MCQ के साथ वापस आपसे मिलूंगी। Bye, take care and all the best for your exam.